आज कैसे यार आप लोग वेलकम बैक तो अनदर वीडियो अपकोडिंग एंड आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि कैसे हम करेंगे डेटा को इंपोर्ट प्रॉम गूगल शीट्स सीजवी फाइल विचिस कॉमा सेपरेटे वेल्यु फाइल जो कि होती डॉट सीजवी कई जगा हम लोग यूज करेंगी इस फाइल को और एक्सल माइक्रसॉफ एक्सल से किस तरीके से हम डेटा को उठा सकते हैं डेटा को उठाकर गूगल डेटा पर सबसे पहले मैं डाले data studio.google.com जो कि आप सबको पता है URL for Google Data Studio यहां पर आके आपने करा Cloud SQL, MySQL, Google Ad Manager, YouTube, Analytics and much more. In fact, अगर आपको Facebook Ad से डेटा उठाने, Kaggle से डेटा उठाने तो यह सब चीज क्या है हमारे पास available है यहां पर ठीक है तो सबसे पहले मैं जातो Google Sheets पे जब आप first time करेंगे Google Sheets पे click तो यहां पे लिखाएगा नीचे authorize आपको करना कि आपको authorize करना है औ आप जितने भी Sheets आपने Google Sheets पे बनाए होंगे आपने उस particular email ID से जिससे आपने Google Data Studio को open कर रहे है ठीक है जो आप यूज करें Google Data Studio के लिए उस particular email ID पे आपने Google Sheets बनाए होंगे वो सारे हो जाएंगे आप पर लिस्ट जैसे कि यह रहे मेरे इस पेसे मैं लेता हूँ dose data को जो क है यहां पर आगे इस data को मैंने उठाए ठीक है डोज कोई के data यह कुछ historical data अभी हमें data पे जादा नहीं जाना हम लोग यहां पर सीखना चाहा है ठीक है import कैसे तो ठीक है यहां इस data में कहें लेट से मुझे ना से टॉप 20 को उठाना था तो मैं कैसे करता टॉप 20 data select करता और इस एवन एवन यह पर्टिकुलर से क्या है एवन है और 21st वालो कांसे 21st यह यह इंदर कौन से जे 21 रिक्ड़ हाइन हो गया है जे 21 तो मैं लिखता है एवन टू जे 21 इस गूब शीट में से गूगल दिटेटा से इतना ही डेटा क्या करता एक्स्रैक करता है इतने को इंप मतलब नहीं है हम बेसी के लिए इसको थोड़ा सा थोड़ा सा ब्यूटिफाइब बना लेते हैं जोम रिसेट करके ओके ठीक है और प्लाव्त कैने में डाल देता हूं हाई कितना प्रैस गया था मैक्सिमूम हए उसके बाद लोग आगे कुछ और चीजएं ऐट कर देते हैं सबसे पहले इसको साइज सोड़ा सा बढ़ा लेता हूं मैं ठीक है एड में ट्रिक पोगए लो करा हमने लो ये लो बाई और लो दोनों के दोनों डीटा क्या होगे हमारे पास आगे बाइद वे डॉलर्स में तो अगर आप चाहें तो आप इसमें जाके सम की जगा आप इसको है या फिर ठीक है छोड़ो इसको ऐसे रहें देते हैं नमबर्स की जगा आप यहां पर करन्सी डाल सकते हो यह करन्सी है डॉलरा तो यहां पर जाकर आपको यूएजडी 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 सेलेक करने है यूएजडी ठीक है now look at this हाई वाले के आगे डॉलर में मैंने कर लिया क्या select see it is so simple ठीक है इस तरीके से हम क्या कर सकते है अपने Google data से उठा सकते है Google sheets से उठा सकते data को now what if I want to get some data from a CSV file तो मैं क्या करूंगा मैं क्या file upload पे यहां पे upload करने के यहां पे जाने का यहां पे क्या है click to upload files मैंने यहां पे click किया अब जहां पे मैंने क्लिक करते ही क्या है आप यह अप्लोड होने लगी मेरी अप्लोड थोड़ से इसको पर कर लेते हैं अभी क्या हो रहे स्टेटस आ प्रोसेसिंग जैसे यहां पर green light जल जाएगी यानि कि क्या go you are good to go see green हो गया या कोई प्रोट देड़ा में कोई दिक्कर थोई नहीं इन केस अगर कोई error क्या होता ना कई बार सीआपने डेटा को उठा रहे और आप विजुलाइज कर आने चार रहे इसके अंदर तो आपने डेटाव के अगर सकते बैसिकली एरो को रेक्टिफाइब करने की कोशिश कर सकते हैं तो यहाँ पर आया ड्रीपोट कर दिया मैंने यह मेरा फाइल जो है यह इधर भी क्या हो गया अप्लोड हो गया अगर मैं जाओंगा अब इसफे करता हो ठेक है अधर जाता हूं तो सी मेरे पास पहले गूगल शीट वाला आगे तर गूगल शीट का लोगो दिख रहे है और दूसरा क्या है मेरे पास कॉइन अंडर्स्कोर डोज को सीएस्वी अब मैंने क्या करा अप्रोड अब मैं सीएस्वी क्लिक कर लूँगा तो मेरे पा है अगया हमार ऀंक्लोटिंग सीर नमबर पहला अंडर्स गरने की tutuieso और सीए सूइए प्लैप कंधे से किया इंपोर riches चाहिए सब पहला क्या क्या कर लिए विस्जिकी से पा किरता हमारा गूगल शीट को हमस snippet नीचे जो तो सिंपल सी बात है आपको आपने क्लिक करना है वो पूछे को से लेटा चीए लेट से आपका जो गूगल शीट है बहुत कई सारे रोज है ठीक है और सबस्क्राइब प्रिक्लर करेंगे रेंच और वहां से वह बेसिकली मेट्रिक्स करेंगे सेलेक करेंगे एवां टू इतना भी होगा और वह उसको इंपोर्ट लेगा ठीक है जरूर नहीं एवां से टोटली डिपेंड और योर केस क्या आप कौन सा डेटा चाहते है उसमें इंपोर्ट कर रहा नों कुस पर्टिकलर सेक्शन चाहते हैं तो भी कर सकते हैं ठीक है उसके बाद हमने देख लिया .csv-file से कैसे इंपोर्ट करते हैं विच इस कॉमा सेपरेटेड वैल्यू फाइल अब हमारे पस बच्छा है एक्सल एक्सल से कैसे करेंगे तो देखिया पहली बात तो आप एक्सल से सिंप्ली एक्सपोर्ट कर सकते ह ठीक है इसको इंपोर्ट करने के लिए एक्सल से डैलेक्ट देखा जाया है तो वह थोड़ा सा ज्यादा हो जाते है तो हम इस केस में करते हैं हमें कुछ नहीं करना जो चीज मैं आपको बता चुक है हमारे लिए सबसे बैस पढ़ता है जब उपना काम हो रहा है सस्ते में तो क्यों लगाए ज़्यादा इसे मैंना सिंपल जॉप वाई पाइल में जाके आपको करने से वैस से बहर जाएंगे आपने कोई भी अपना प्र लिया अपना कर लिया सेलेक्ट ठीक है यहां पर एक्सल वरकूक है इसकी जगह आपको करने सीजवी देखे आपको सी एसी आ जाएगा से हो जाएगा राइट ठीक है डोज डाटा करके यह मैंने कर लिए इसको सेव ओके अब कर देखे आपको बंद में ज्यादा जोरत है नहीं अब अब सिंपल है मैं जाता हूं इन फैक्ट मैं क्या करता हूं न एक नही फैल बनाते है यहां पर इंपोर्ट करते है हमसे डेटा मंगें कर अब रिपोर्ट बना तो रहो डेटा कहा है डेटा किदर है तो हम गए माई डेटा सोट पर नहीं यहां पर पकड़ा हमने फाइल अप्लोड क्लिक टू अप्लोड डेक्स्टॉप पर हमने रखा हुआ है अपना राइट डेक्स्टॉप पर यह देखे है हमारे पास क्या है सेसी फाइल आ गई कॉमा सप्रेटिव डेली फाइल हम गये यहां पर सिंपली है और हमने करते है क्लिक अप्लोड गूपर तो जस्ट लूग डॉट सीच्वी अब इस तरीके से करते हैं क्या हम अपने फाइल को अप्लोड यह देखे गी यह लोता तो थांबा ग्रीन है तो गो ठीक है घ्रीन आ गया हमने कर देश को आड्ड करने के बाद हमारे पास फिर से वही आजाएगा येस एड्ट रिपोर्ट वो पुस्त है क्या आपके इसी डेट जाल देटा बढ़ा है तो लग जाएगा टाइम मैंने का हां जी मैं इसी को करना चालता हूँ इस केसे मैंने सी 50 क्योंकि जो मैरी सीट ने सिंट्री जा ली थी जालरा करूगा क्या हमें तो यह देखना है कि भईया एकसल से कैसे इंपूर्ट कर सकते सिंपल तरीक आपके आ इसको थोड़ा साइड करें पैन को लेते हैं ब्लू लेने के अब ब्लू लेते चलो Microsoft Excel हमारे पास Excel है ठीक है हमने का ब्रीया देखो .xlsfile तो नहीं होरी ठीक है तो क्या कराजया अगर .xlsfile दिखकत दे रहे है अप्लोड करने में तो क्या कहले हैeneca ठीक है तो हमने का सफइर को क्या इनद ऐसे एकसी को किसी इंपॉर्ट यहां पर देखना चाहिए को किस तरीके से करते हैं हम यहां पर इंपोर्ट राइट तो ठीक है गाई थैंक यू सो मच बाइड वै आप यहां तक रुकर तो आपको एक बोनस और दिखाव टेप सबसे पहले इसको रिनेम कर लेते हैं हम रिनेम करके डाल दिंगे इधर एडिट और वहीं अधिक है यहां पर यहां पर हमने करते हैं रिमोट डोज कोई डोज तो यहां अब देखो यह न दॉलर समय अधिक रुपीज में कितना उसका रिट तो मुझे करना कहा है मुझे कुछ नहीं करना है यहाँ पे गया यहाँ पे जाके मैं हाइड आ रहा हूं को कि हाई था हमारा ठीक है रीट इन्टु यहाँ भी बेसिकले लिख रहे है ठीक है इन्टु आइगे नाज रूपी कितने का रहा आईगे 75.4 फूर सम्तिंग था लाज जा मैंने चेक किया था ठीक है घ्रीन सिगनल आ है अब करेंसी पर जाके क्या कर सकता हूं मैं आई एन आर कि देखो यह कि यह मैंने फॉर्मला वाला अप्रोच क्यों यहाँ पर यूज किया उसके पीछी रीजन ही कि आपको यह छोटी छोटी चीज़े यही आगी उसमें काम में आती ठीक है यह तो चलो यहाँ पर है हमने आपको समझ में आ गया होगा आप स्प्रेडशीट डेटा को किस तरीकी से इंपोर्ट कर सकते हैं गूगल डेटा स्टूडियो में और उससे आप कितने प्यारे प्यारे कैसे विजुलाइजेशन बना सकते हैं तो thank you so much thank you so much for tuning in and I really appreciate your time thank you